नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब का हमारा यूटूब चैनल खुसबू टेक में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपका जो गूगल एट्सेंस अकाउंट है जहांपे हमारा पेमेंट आता है जहांसे वहाँपे earning क्यों नहीं सो हता है जब भी आप と를yo में अपना earning चेक करेंगे तो वहाँ पर सारा update दिखाया जाता है चाहे वह आप एक एक दिन का अपना dollar चेक करें आपने कितना earning किया है या फिर 7 दिन का या फिर 28 दिन का या फिर 365 डेज का अर्णिंग आप चेक करेंगे वाइटी स्टूडियो में तो सब कुछ वहाँ पे हिस्ट्री आपको मिल जाएगा लेकिन अब जब भी आप Google Adsense अकाउंट में अपना अर्णिंग चेक करतें तो आपका एक मैना का ही पेमेंट दिखाया जाता है ऐसा क्यूं होता है सारा कुछ इस वीडियो में बताऊंगी तो वीडियो को पूरा देखे और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके 7 से लिके 12 तारिक के बीच में एड होता है और उससे पहले आप आर्निंग वहाँ पे चेक करेंगे जैसी कि January के लाइस्ट में आप जाके वहाँ पर आर्निंग चेक करेंगे तो January का वहाँ पे अपडेट नहीं दिखायगा और आप फरवरी का महिना में भी 5-6 तारीक को आप जब चेक करेंगे अपना Google Adsense अकाउंट में तब भी आपका January का आर्णिंग आपने कितना किया है Google Adsense में 100 नहीं होगा तो आप समझ गया है कि साथ से लेके 12 तारीक के बीच वहाँ पे अपडेट हो जाता है और वहाँ पे जाके जब 12 तारीक के बाद जैसे कि जनवरी में आपने पूरा एक से लेके 31 तक आपना कितना अर्णिंग किया है वो जाके फरवरी के 12 तारीक के बाद वहाँ पे 100 होता है 12 तरीक के बाद अगर आप अपना Google Adsense अकाउंट में अपना अर्णिंग चेक करेंगे तो आपको पूरा दिखाएगा जनवरी में आपने कितना अर्णिंग किया है तो घुमा फिरा कि आप समझ गया है कि एक मैना के बाद अपडेट होता है जैसे कि जनवरी में कितना आप अर्णिंग किया है फरवरी का 12 तरीक के बाद वहाँ पर सो होगा तो हम सब ऐसे समझ लेते हैं कि हमारा Google Adsense में 8 डॉलर क्यों नहीं सो होगा है हमारा Adsense बंद हो गया या फिर बहुत सारा हम कुछ अपना दिमांग में उल्टा सोच लेते हैं तो ऐसा नहीं है आपका डॉलर एक मैना के बाद अपडेट होता है और यह नहीं कि आपका डॉलर आपने एक मैना में कितना किया है वो डायरेक्ट आपके अकाउंट में आ जाता है ऐसा नहीं होता है आपका 100 डॉलर कंप्लीट होगा उसके बाद ही अगर आप Google Adsense में चेक एक इस तारीक से पहले आपका अगर 100 डॉलर हो गया है तो आपका पेमेंट आ जाएगा लेकिन आपका अगर Google Adsense अकाउंट में 100 यह आएगा 100 डॉलर होने के बाद ही पेमेंट आता है आप लोग तो यह भी कंप्यूज में रहते कि हमारा 10 डॉलर होगा 15 डॉलर होगा उसके बाद हमारा पेमेंट आ जाएगा आपके अकाउंट में आता है तो इस वीडियो में आप समझ गया होंगे कि Google Adsense अकाउंट में आपका अर्णिंग कब अपडेट होता है और कैसे इसको चेक कर सकते हैं और कब यह अपडेट होता है सारा कुछ मैंने इस वीडियो में बताई दिया है तो इस वीडियो में इतना है फिर मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए ठैंक यू झाल झाल